सो जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है पुष्कर और यहाँ पे मेरे पास है Poco X6 Pro। Poco X6 Pro के लिए कुछ प्रोटेक्टिव एक्सेसरीज आज के इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। बॉक्स में जो है ना आपको काफ़ी एक अच्छा बैक कवर मिल जाता है इस फोन के साथ एंड I think कि इस बैक कवर के रहते आपको अलग से कोई बैक कवर परचेज करने का जरूरत नहीं है। बट poco X6 Pro में जो ब्लैक एंड ग्रे कलर वाला वेरिएंट है उसमें आपको जो बैक पैनल है वो प्लास्टिक बिल्ड में ही मिलता है एंड लॉन्ग टर्म में अगर आप बैक कवर के साथ भी यूज करते हैं ना तो भी डस्ट जो है वो कवर के अंदर एंटर कर जाता है एंड बैक पैनल पे स्क्रैचेज आ जाता है एंड उस टाइप के स्क्रैचेस को प्रोटेक्ट करने के लिए जो है ना आपको स्किन अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास gadgetshieldz का एक स्किन है जो कि आज की इस वीडियो में हम poco X6 Pro पे अप्लाई करेंगे एंड जहां से आप इस स्किन को परचेज कर सकते हैं poco X6 Pro के लिए या अपने किसी और फोन के लिए, उसका लिंक हम आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। इसके अलावा Amazon से एक tempered glass भी हम परचेज किए थे टू हंड्रेड रुपीज के अराउंड। तो आज के इस वीडियो में हम इसको भी अप्लाई करेंगे एंड इसका लिंक भी हम आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे देंगे अगर इस tempered glass का क्वालिटी हमको अच्छा लगेगा तो। बाकी अगर आपके पास ऑफलाइन मार्केट का ऑप्शन है तो आप ऑफलाइन मार्केट में अपने पोको X6 या X6 Pro के लिए tempered glass देख लीजिएगा। हो सकता है कि आपको 200 से कम में जो है ना इसी सेम लेवल का tempered glass मिल जाए। एंड gadgetshieldz का स्किन जो मेरे पास है वो हम फटाफट से यहाँ पे बॉक्स में से निकाल लेते हैं। एंड मेरे पास यहाँ पे जो poco X6 Pro के लिए स्किन है ना ये स्पाइडर पैटर्न वाला स्किन है। इसी तरीके का आपको अलग अलग पैटर्न का स्किन इनके वेबसाइट पे मिल जाएगा और आप जो है ना अपने अकॉर्डिंग अलग अलग कलर और अलग अलग पैटर्न का स्किन जो है वो कस्टमाइज करके ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। एंड इसके साथ भी एक क्लीनिंग किट मिल जाता है। तो सबसे पहले poco X6 Pro पे जो स्किन है वो अप्लाई करते हैं एंड उसके बाद tempered glass अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे जो वेट वाइप मिल जाता है इसके थ्रू जो है ना हम इसके बैक पैनल को अच्छे से क्लीन कर लेते हैं। एंड नेक्स्ट इस ड्राई क्लोथ की मदद से जो है ना इसके बैक पैनल को अच्छे से क्लीन कर लेते हैं ताकि कोई भी डस्ट ना रहे। सो यहाँ पे ऑलमोस्ट जो है ना बैक पैनल अच्छे से क्लीन हो गया है। अब सबसे पहले जो है ना ये रेड वाला स्किन अप्लाई करना है जो कि एक फुल फ्रेम स्किन है। तो यहाँ पे फ़ोन के बॉटम में जो भी होल्स है, सिम ट्रे है, प्राइमरी माइक का कटआउट है, इनको प्रॉपरली अलाइन करके जो है ना पहले स्किन को अप्लाई करेंगे हम। तो यहाँ पे बॉटम होल्स को अच्छे से अगर आप अलाइन कर लीजिएगा ना उसके बाद ये जो स्किन है ना ये काफ़ी अच्छे से इस कैमरा के पूरे पैनल के कटआउट के साथ अलाइन हो जाएगा। एंड उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ऊपर में स्पीकर कटआउट में, आईआर ब्लास्टर के कटआउट में and secondary noise cancellation mic के कटआउट में भी ये ऑलमोस्ट प्रॉपरली अलाइन होके अप्लाई हो चुका है। उसके बाद आपको एजेस से जो है ना इस तरीके से अप्लाई करना है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वॉल्यूम बटन के लिए जो कटआउट है, इवन जो पावर बटन के लिए कटआउट है, ये भी प्रॉपरली अलाइन हो गया है।
एंड कॉर्नर पे इस स्किन को प्रॉपरली अप्लाई करने के लिए जो है ना, अगर आपके पास हीट गन है तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं या हेयर ड्रायर को यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप जो है ना लाइटर को भी यूज़ कर सकते हैं। बट लाइटर को जो है ना आपको थोड़ा सा सावधानी से इस तरीके से यूज़ करना है, बहुत लाइट हैंड से। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कॉर्नर पे जो है ना बिल्कुल अच्छे से अप्लाई हो गया। इसी तरीके से हम चारों कॉर्नर्स पे जो है ना इसको हल्का हल्का आपको लाइटर से इस तरीके से फ्लेम दिखाना है, मतलब थोड़ा सा हीट देना है। एंड उसके बाद आप देख सकते हैं कि कॉर्नर पे जो है ना ये बहुत ही अच्छे से अप्लाई हो जाता है। तो अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे चारों कॉर्नर पे जो है ना स्किन काफ़ी अच्छे से अप्लाई हो गया है। इसके अलावा भी अगर आपको एजेस पे लगता है कि स्किन अच्छे से चिपका नहीं है तो आप इस तरीके से जो है ना हल्का हल्का हीट दे सकते हैं लाइटर के थ्रू, या फिर अगर आपके पास हेयर ड्रायर है तो आप हेयर ड्रायर का यूज़ कर सकते हैं। एंड उसके बाद जो है ना इस तरीके से स्किन को अच्छे से अप्लाई कर सकते हैं। एंड इस स्किन को अप्लाई करने के बाद अगर हम यहाँ पे सिम ट्रे बाहर निकालना चाहें तो आप देख सकते हैं कि सिम ट्रे जो है ना वो बहुत ही आसानी से बाहर भी निकल जाता है एंड अंदर भी चला जा रहा है। तो आपको जो है ना नीचे साइड से स्किन को अलाइन करके अप्लाई करना स्टार्ट करना चाहिए। एंड अगर आप भी अपने किसी भी फ़ोन के लिए ये स्पाइडर पैटर्न वाला स्किन परचेज करते हैं तो पहले इस रेड वाले फुल बैक स्किन को अप्लाई करने के बाद ये जो ब्लैक वाला आपको फ्लैट बैक स्किन मिलता है ना इसको अप्लाई करना पड़ेगा। तो ये जो ब्लैक स्किन है ना इसको आप अच्छे से निकालिएगा, अदरवाइज़ ये फट भी सकता है। एंड ये जो ब्लैक वाला फ्लैट बैक स्किन है ना इसको अप्लाई करना उतना आसान नहीं है, तो आपको इसको थोड़ा पेशेंस के साथ अप्लाई करना पड़ेगा। एक बार अगर आप इस कैमरा कटआउट के ऊपर प्रॉपरली इसको अलाइन करके अप्लाई कर लेते हैं ना, उसके बाद फिर आपको कोई ख़ास प्रॉब्लम नहीं आएगा इस स्किन के साथ। सो फाइनली यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हम अपने Poco X6 Pro पे ये spider skin जो है वो प्रॉपरली अप्लाई कर लिए हैं। एंड इस स्किन का जो लुक है ना वो आप किसी भी फ़ोन पे अप्लाई करें। इससे पहले भी I think हम अपने Samsung M51 पे एंड और भी कुछ फ़ोन्स पे ये सेम पैटर्न का स्किन यूज़ किए हैं। एंड इस स्किन के साथ आपके फ़ोन का जो लुक है ना वो एकदम मतलब चेंज हो जाता है और काफ़ी ब्यूटीफुल लगता है। मेरे को तो GadgetShieldz का जितना भी स्किन पैटर्न है उसमें सबसे ज़्यादा ये फेवरेट स्किन पैटर्न है मेरे लिए। तो ये जो कैमरा का कंप्लीट पैनल है या जो कैमरा लेंसेज है इनके ऊपर अप्लाई करने के लिए आपके पास दो कलर का स्किन का ऑप्शन रहता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो रेड कैमरा पैनल का स्किन था ये भी प्रॉपरली अप्लाई हो चुका है। फाइनली यहाँ पे Poco X6 Pro के लिए जो स्किन था मेरे पास इसका एप्लीकेशन कंप्लीट हो चुका है। आप देख सकते हैं कैमरा पैनल पे हम रेड वाला स्किन अप्लाई किए हैं एंड कैमरा लेंसेज के ऊपर जो ब्लैक वाला स्किन था वो हम अप्लाई किए हैं। एंड ये जो कंप्लीट spider skin है इसका लुक आपको कैसा लग रहा है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अब क्या इस स्किन के साथ या GadgetShieldz के अदर किसी स्किन को अगर आप अपने Poco X6 Pro या Poco X6 पे अप्लाई करते हैं तो जो आपको बॉक्स में बैक कवर मिलता है इसको यूज़ कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, स्पाइडर का लोगो जो स्किन में था वो तो इस बैक कवर के साथ हाइड हो गया है। अगर आप कोई ट्रांसपेरेंट बैक कवर यूज़ करते हैं तो आपको जो स्किन का इफेक्ट है वो भी देखने के लिए मिलेगा एंड बैक कवर का प्रोटेक्शन भी मिल जाएगा। एंड स्किन अप्लाई करने के बाद बैक कवर लगाने और निकालने में आपको थोड़ा प्रॉब्लम आ सकता है, बट अगर आप प्रॉपरली स्किन को अप्लाई करते हैं ना तो आपका स्किन जो है वो बैक कवर लगाने या निकालने से निकलेगा नहीं। अब नेक्स्ट यहाँ पे जो Amazon से हम tempered glass परचेज किए थे ये अप्लाई कर लेते हैं। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि tempered glass जो है ना वो बहुत ही ईजिली अप्लाई हो गया बिना किसी मेजर एयर बबल इशू के। एंड ये जो tempered glass है ना ये complete edge to edge tempered glass है। तो यहाँ पे हमको थोड़ा सा डाउट है कि कवर के साथ ये कंपैटिबल होगा या नहीं होगा। तो यहाँ पे हम जो है ना फटाफट से जो बॉक्स में कवर मिलता है उसके साथ एक बार यूज़ करने का ट्राई करते हैं। एंड आप देख सकते हैं कि जैसे ही हम कवर को यहाँ पे ऊपर के साइड से लगा रहे हैं, नीचे के साइड से इस तरीके से एयर बबल का इशू देखने के लिए मिल रहा है, ऊपर की तरफ से भी सेम इशू देखने के लिए मिल रहा है। तो ये tempered glass तो रिकमेंडेड नहीं है, आप इस tempered glass के साथ नहीं जा सकते हैं अगर आप अपने Poco X6 Pro पे बैक कवर यूज़ करते हैं तो। तो इस tempered glass का लिंक तो हम आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में नहीं देंगे बिकॉज इस tempered glass के साथ आप बैक कवर यूज़ नहीं कर सकते हैं। बट अगर आप अपने Poco X6 Pro के बैक पैनल को स्क्रैच से प्रोटेक्टेड रखना चाहते हैं लॉन्ग टर्म यूसेज में, तो आप इस तरीके का स्किन जो है वो gadgetshieldz के वेबसाइट से परचेज कर सकते हैं। लिंक हम वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा। Poco X6 Pro के रिगार्डिंग कोई भी आपका डाउट हो, क्वेरी हो, आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल लिमिट में कीजिए। देखने के लिए आपका धन्यवाद।